हेलो दोस्तों, मैं अभिजीत वास्तु कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है। आज का अपना टॉपिक है skirting, जो हम घर बनाते समय टाइल बिठाने के बाद skirting बिठाते हैं और उस skirting लगाते समय कुछ गड़बड़ हो जाती है, इसकी वजह से उसमें फिनिशिंग आती नहीं और पूरी टाइल ख़राब दिखने लगती है। skirting गलत तरीके से बिठाने के कारण वो रूम में पूरी गड़बड़ दिखती है और एक गलती के कारण पूरा रूम टाइल में ख़राब दिखने लगता है। तो आज मैं पूरी जानकारी दूँगा, जैसे कि टाइल कितनी चौड़ी होनी चाहिए, उसमें सीमेंट कैसे भरना चाहिए, उसको फिक्स कैसे करना चाहिए, उस वो अच्छे से फिक्स करने के बाद वो देखेगी कैसे, इस पूरी जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलो साइड पे जाते हैं और देखते हैं कि कैसे skirting बैठती है।
skirting के लिए दीवार तोड़ने से पहले ग्राइंडर कटर से लाइन करके लेना चाहिए, जिससे दीवार एक लाइन में टूटेगी। skirting skirting दीवार के ऊपर नहीं बैठनी चाहिए, वो दीवार के अंदर बैठनी चाहिए, इसलिए वो एक लाइन करके ली है और छन्नी से उसको तोड़ा जा रहा है। अगर हम ब्रेकर मशीन से तोड़ते हैं तो वो ख़राब तरीके से टूटती है। ये यहाँ पे skirting लगाई जा रही है। इस तरह से skirting लगाएँगे तो एक गलत तरीका है, इसमें पूरी तरह से सीमेंट भरा हुआ नहीं है। ऐसे बहुत सारे टाइल बिठाने वाले कारीगर बिठाते हैं और ऐसा टाइल बिठा के नहीं लेना है। देखिए ऐसा बीच में जगह रह जाती है और टाइल टूट जाती है, इसके लिए वो, वो पूरे टाइल में सीमेंट भर के लेना चाहिए पूरी तरह से। skirting तीन इंच चौड़ाई तक रखनी चाहिए। इस तरह से सीमेंट भरने से जिससे जगह बीच में बचेगी नहीं, ईयर ईयर तैयार नहीं होगा टाइल के बीच में और वो टूटेगी भी नहीं। देखिए इस तरह से पूरा अच्छे से माल बना के उसमें भरना ज़रूरी है। सबसे ज़रूरी पार्ट है ऐसा पूरा भर के सीमेंट उसमें लगा लगाओ। देखिए उसमें उसको प्रेस करना चाहिए पूरी तरह से। और फिर एक पट्टी लेके देखिए स्कर्ट का पट्टी लेके उसको दीवार से एक जैसा लाइन में करके लीजिए, इससे आपकी फिनिशिंग में दिखेगी और skirting बाहर नहीं दिखेगी। देखो ये पूरी लाइन देखो एक जैसे दिखेगी आपको।
वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना भूलिए मत। Thank you.